co prime number कौन से होते हैं, इनकी पहचान kaise kare, इनका यूज कहाँ होता है। तो इस इनका यूज होता है दोस्तों, आप जब अपना एच सी एफ से संबंधित कुछ प्रश्न हल करते हैं वहाँ पर यूज़ होता है। और कुछ ऐसी questions हैं जो कि स्पेशली वहाँ पर आपको को प्राइम नंबर आना ही चाहिए, कंपलसरी है, ऐसे समझ लो। तो इसको यदि आप थोड़ा सा अभ्यास करेंगे, थोड़ा सा समझने का कोशिश करेंगे तो ये आपके लिए आसान हो जाएगा। आज हमारा यही प्रयास रहेगा, तो आप इस video को पूरा देखिए। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमें समझना है ऐसी दो संख्याएँ जिनका एच सी एफ एक है, सह अभाज्य या सहभाज्य संख्याएँ यानी को प्राइम नंबर कहलाती हैं। क्या कहलाती है? ऐसी दो संख्या जिनका एच सी एफ हमने निकाला और वो कितना आया, एक। क्या बन गई वो? सहभाज्य संख्याएँ बन गई। जैसे उदाहरण के रूप में उदाहरण लेते हैं 25 और 36, ठीक है। तो हम इनका क्या लेंगे, एच सी एफ। तो 25 के गुणनखंड कर देते हैं, क्या आएगा, 5 गुणा 5। 36 के गुणनखंड कर दिए। क्या इन दोनों में कोई ऐसा गुणनखंड है जो यहाँ भी है यहाँ भी है? आप कहेंगे सर नहीं है, 5 केवल यहाँ है, 2 यहाँ है, 3 यहाँ है, दोनों के गुणनखंड क्या है, अलग अलग है। सिंपल शब्दों में समझिए, गुणनखंड क्या है, अलग अलग है। इसका मतलब एच सी एफ कितना है, एक है। इसका मतलब क्या हुआ, ये आपका एक सहभाज्य संख्या है, ठीक है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि ये उदाहरण आपके लिए काफ़ी है। करना क्या है, सिंपल है, एच सी एफ निकाल लेना है या गुणनखंड करेंगे तो कोई भी गुणनखंड कॉमन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आपका कौन सा गुणनखंड कॉमन होता है फिर, यानी उनका फिर एच सी एफ क्या होता है, एक होता है। सोचिए ऐसा कोई गुणनखंड होता जो यहाँ भी होता यहाँ भी होता, जैसे एक से बड़ा 2 3 5 7, तो वो हमारा क्या बन जाती, सहभाज्य संख्या नहीं होती, ठीक है। आसान है।